नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है एक ऐसे यूट्यूब चैनल में जो आपको हर नए दिन कोई रोचक जानकारी से अवगत कराता है ये सफर यूही जारी रहेगा इस सफर में आपके साथ की जरूरत हमेशा रहती है आपको करना बस इतना है कि यूट्यूब देखते देखते हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक का बटन दबा कर कॉमेंट करें ताकि हम और नई जानकारियों को आप तक व्ला सकें आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि दुनिया का पहला कम्प्यूटर कब और कैसे बना था पिछले कई बर्षों से प्रोध्योगी की लगातार मनुष्य को चमतकार दिखाती आई है हमारे जीवन में आज जो भी सुख सुविधाय उपलब्ध है उन सभी में टेकनोलोजी का एहम रोल है पर क्या शुरू से ही टेकनोलोजी के दिमान रही है इसके पीछे क्या कहानी है और आगे क्या संभावनाय है ये सभी बाते जानना बहुत ही रोचक है सबसे पहले कंप्यूटर सन 18-122 में चार्ल्स बैबज द्वारा बनाया गया था लेकिन आप सोच रहे हैं कि यह बिल्कुल वैसा कंप्यूटर था जो आप आज देखते हैं तो यह बिल्कुल भी वैसा नहीं था वर्ष दर वर्ष कंप्यूटर में बदलाव होते चले गए जो आज भी जारी है उसके बाद सन 18-137 में चार्ल्स बैबज ने पहला जेनरल मकैनिकल कंप्यूटर प्रपोस किया जिसका नाम रखा एनलिटिकल एंजिन दुनिया में सबसे पहले कंप्यूटर में सिर्फ फाइब मब डेटा स्टो किया जा सकता था माउस भी लकडी का बना होता था जिसका अविशकार 1960 के दशक की शुरुआत में श्रीके डगलस एंगेलबाट द्वारा शुरू किया गया था आपसे उम्मीद है कि आपको हमारे द्वारा साज़ा की गई जानकारी अच्छी लगी होगी हमारी आपसे अपेक्षा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और हमें और नई जानकारी साज़ा करने में मदद करेंगे